लिसाडी गेट थाना शेत्र के शौकीन गार्डन में महिला ने डीलर पर बैनामा नहीं करने का आरोप लगाया महिला का आरोप है कि डीलर ने उसके साथ मारपीट की उसके आठ साल के बच्चे को उठा कर जमीन पर पटक दिया महिला ने लिसाडी गेट थाने में तहरीर दे कर कादरवाही की मांग की है शौकीन गार्डन की रहने वाली रोजी पतनी जाकिर ने बताए कि उसने शौकीन गार्डन में सल्मान प्रोपर्टी डीलर से पच्चास गज का प्लॉट खरीदा था लेकिन सल्मान ने उसका बैनामा नहीं किया शुक्रवार की सुभा जब उसने सल्मान से बैनामा करने के लिए कहा तो आरोप है कि सल्मान ने उसके साथ मारपीच कर उसके आठ साल के बेटे को उठा कर जमीन पर पटक दिया वहीं डीलर सल्मान कारोप है कि जब रहे कार में सवार होकर घर से अपने आफिस पर जा रहा था तो रोजी ने दो महिलाओ के साथ मिलकर उसके साथ मारपीच कर गाड़ी में तोड़ फोड़ कर दी दोनों ही पक्षों ने लिसारी गेट थाने में तहरीर दे कर काड़वाही की मांग की है फिलहाल पुलस दोनों पक्षों की तहरीर पर जांच परताल कर रही है अपसके साथ मारपीच कर लड़का कहा के रहने वाले हैं और तो पाप शोकीन अब आप ताना ही हूँ कैसा अपनी हम जब जहा भी देनी दरकाल में जब जब मुझे अब मुझे जमीन मेरे घर चाहिए अग्ट मेरे किसा ओना मार बसना है जाए। क्या मामला हुआ कैसे गाड़ी चुटिया को ना शोकिन गाड़न के अंदर एंट्री की और आते वक्त आपस में तीन चाल और तो में लड़ाई हो रही थी जिसमें आपस में पत्तरवाजी चल रही थी और गाली अंदर मेरे शीशे पर आतर लगवाली के समुख पर गाली से आतरा तो उन्होंने मुझे परी पत्राव शुरू कर दिया मेरे साथ तीन चार ओरतों में इस्टाट रहती है तो फिर क्या हुआ वो पास के बात की तीन चार ओरतों की भीडाई बद्तमीजी की पिर मैं वहां से चला जाया कि कहां पे रहती है कहां लेडी से यह शोकिन गा प्रफ्राव किया तो गाड़ी में कितनी नुक्सान वहां इसके 40-50,000 जवास कंदर नुक्सान है क्कोंती गाड़ी आपकी है हूंड़ा सेटी गाड़ी है